गाइस canon का m50 ऐसा मिररलेस कैमरा है जिसने canon के ऑल क्रॉप सेंसर जो डीएसएलआर उन सब की जगह ले ली है। अपने कॉम्पैक्ट एंड क्लासिक डिज़ाइन की वजह से ये कैमरा जो इस टाइम मार्केट में हॉट सेलिंग कैमरा है, यहाँ पर जो है फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों में परफॉर्मेंस जो है अच्छे होने की वजह से ये कैमरा जो है बिगिनर्स के लिए और जो है वेडिंग फोटोग्राफर के लिए एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। तो गाइस चलिए हम भी टेस्ट करके देखते हैं कि रियल लाइफ में ये कैमरा जो है कैसा परफॉर्म करता है। हम इसका टेस्ट करेंगे, इसके हर हर फीचर का टेस्ट करेंगे और यहाँ पर जो हम इसका जो है सनलाइट में, लो लाइट में, नाइट में, Indoor Studio में इस कैमरे का टेस्ट करेंगे। तो गाइस आज की वीडियो के हमारे चार स्टेप है। पहले स्टेप में आपको इसकी बेस्ट सेटिंग बताऊंगा, दूसरे नंबर पर इसका फोटोग्राफी टेस्ट करेंगे और तीसरे नंबर पर इस कैमरे के की फीचर बताऊंगा, चौथे नंबर पर न्यू एंड यूज में जो प्राइस है वो आपको गाइड करूंगा। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो गाइस चलिए पहले नंबर पर जो है हम इस कैमरे की बेस्ट सेटिंग की बात कर लेते हैं। गाइस यहाँ से आपने इस कैमरे को ऑन करना है और यहाँ से आपने इस कैमरे को मैनुअल मोड में डालना है। उसके बाद जो है सिंपल आपने जो है यहाँ पे क्यू का बटन दबाना है या इन्फो का बटन दबाना है तो आप इस तरीके की जो है स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपको शटर स्पीड, अपर्चर, आईएसओ मिलता है जो कि आपने अपनी सिचुएशन के हिसाब से सेट कर लेना है। उसके बाद जो ज़रूरी सेटिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो पिक्चर स्टाइल है आपने पोर्ट्रेट रखना है, जो आपने वाइट बैलेंस है वो आपने कैल्विन रखना है, ऑटो लाइट ऑप्टिमाइजर जो है यहाँ पर आपने इसको जो है हाई के ऊपर रखना है, ठीक है। ये हाई है, ये स्टैंडर्ड है, ये हाई है, ठीक है। इसके अलावा जो आपने जो मीटरिंग मोड है इसको जो आपने स्पोर्ट मीटरिंग के ऊपर जो है रखना है। इसके अलावा जो आपका ए एफ एल है यानी कि ऑटो फोकस है उसको आपने ए एफ ट्रैकिंग के ऊपर रखना है जो कि आपके फेस को खुद ब खुद ट्रैक करेगा। इसके अलावा जो आपने ये वाला जो है इसको वन शॉट पे रखना है ऑटो फोकस ऑपरेशन को। इसके अलावा जो है आपने ये जो है अपनी इमेज क्वालिटी है ये जो लार्ज के ऊपर जो है रखनी है। कुछ दो तीन ज़रूरी सेटिंग है जो कि आपने मेन्यू से करनी होती है, तो यहाँ से आपने मेन्यू का बटन दबाना है और ये सारी इसकी फोटोग्राफी की सेटिंग है। तो यहाँ पर आपने पाँचवें पेज के अंदर आना है। यहाँ पर पाँचवें पेज के अंदर आकर जो आपने आईएसओ जो स्पीड की आईएसओ रेंज नॉइज रिडक्शन है इसको आपने जो है हाई के ऊपर कर देना है। यहाँ पर ये वाला आप देख रहे हैं तीसरे नंबर वाला, ठीक है। इसके अलावा जो आपने जो टच शटर है इसको अनेबल कर देना है। फिर आपने छवें पेज के ऊपर आ जाना है। यहाँ पर आपने आई डिटेक्शन जो है इसको जो है अनलेबल कर लेना है। इसके अलावा कंटिन्यूस ऑटो फोकस जो है इसको भी अनेबल कर लेना है। तो ये कुछ ज़रूरी सेटिंग है जो आपने इसके मेन्यू के अंदर से करनी होती है।
गाइस सनलाइट photoshoot test में हमने जो है 85 mm 1.8 लेंस साथ में canon का E F M अमाउंट जो अडॉप्टर आता है जो कि डी एस एल आर के लेंसेज को मिररलेस में चलाता है वो वाला यूज़ किया है। तो गाइस यहाँ पर दोपहर के तीन बजे का टाइम है और जो है डायरेक्ट सनलाइट जो है हमारे ऑब्जेक्ट के ऊपर जो है वो पड़ रही है। तो गाइस यहाँ पर हमने इस कैमरे के ऑटो फोकस को टेस्ट करने की ट्राई की है। यहाँ पर हमने टच स्क्रीन से फोकस नहीं किया, यहाँ पर लाइव के ऊपर जो हमने इसका ऑटो फोकस टेस्ट करने की ट्राई की है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखें इस फोटो को जूम करके तो इस फोटो के अंदर जो हमें शार्पनेस हर चीज़ परफेक्ट मिली है। मतलब यह है कि आपकी जो आपकी फ़ोटो आएगी लाइव मोड के ऊपर भी ऑटो फोकस पे वो बहुत अच्छी निकल कर आएगी। तो अगर यहाँ पर हमने इसके ऊपर सिर्फ वन क्लिक फिल्टर अप्लाई किया, इसकी कलर टोन जो है वो हमने बहुत ही अच्छी बना ली है। और जो दूसरी फोटो है यहाँ पर जो हमने इस कैमरे की जेपेग क्वालिटी को और कलर टोन को टेस्ट करने की ट्राई की है, ये जो पिक्चर जो है हमें सात एम बी के करीब मिली है। मतलब आपको पिक्चर के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिटेल जो है वो देखने को मिल सकती है। यानी कि हमारा जो सिक्स डी कैमरा है वो फुल फ्रेम कैमरा है, उसके ऊपर जो है मुझे तकरीबन सात एम बी की फ़ोटो मिलती थी। तो यहाँ पर ये क्रॉप सेंसर कैमरा है, इसके ऊपर मुझे जो है तकरीबन सात एम बी की फ़ोटो जो है वो मिली है। और कलर टोन काफ़ी अच्छी जो canon की निकल कर आती है आम कैमराज में, वही जो है बहुत ही अच्छी कलर टोन जो है वो निकल कर आई है। तो गाइस यहाँ पर ये जो फोटो है इसके ऊपर जो हमने फेस डिटेक्शन को टेस्ट करने की ट्राई की है। यहाँ पर आप देखिए कैमरे को जैसे हमने ऑटो फोकस पे लाया, यानी कि ऑब्जेक्ट को कैमरे के आगे लाया, तो वो देखिए उसने जो है फेस को डिटेक्ट कर लिया है। मतलब यह है कि फेस डिटेक्शन इस कैमरे की अच्छी है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो किसी जगह पे जो है वो डार्क्स हैं, किसी जगह पे ब्लैक्स हैं, यानी कि किसी जगह पे आपके सनलाइट और शेडोज़ हैं। तो यहाँ पर जो है इसकी हाईलाइट और शेडोज़ को जो डिटेल है वो भी काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पर पीछे शेडोज़ हैं उनके अंदर भी काफ़ी अच्छी डिटेल है। मतलब ये कि आपका जो आपका सेंसर है वो काफ़ी अच्छा है जो कि आपके हाईलाइट शेडोज़ को कवर कर सकता है। तो अगर यहाँ पर हमने जो है वो दरख्तों में Photoshoot करके जो है इस कैमरे के ब्लर एंड बुके को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ब्लर एंड बुके काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिला है। यहाँ पर जो है एक फुल फ्रेम कैमरे के जैसा तो नहीं है, लेकिन एक जो है क्रॉप सेंसर कैमरे में जितना आपको अच्छा ब्लर मिल सकता है उतना ब्लर और साथ में आपको छोटे छोटे बुके मिले हैं, जो कि अच्छा अगर आप लेंस अपडेट करते हैं, कोई अच्छा लेंस यूज़ कर करते हैं तो आपको इससे ज़्यादा ब्लर और बुके भी मिल सकता है। गाइस लो लाइट फोटोग्राफी के अंदर भी हमने 85 mm 1.8 और साथ में अडॉप्टर यूज़ किया है जो कि हमने पहले यूज़ किया है। तो गाइस यहाँ पर जो है शाम के पाँच से छः बजे का टाइम है, लाइट काफ़ी लो है, सूरज बिल्कुल नीचे जा चुका है। तो गाइस लो लाइट में भी अगर आप देखें तो यहाँ पर जो हमें कलर टोन काफ़ी अच्छी मिली है। अक्सर जो है वो कैमराज में लो लाइट के अंदर जो है कलर टोन डिफरेंट हो जाती है और जो है हमें वाइट बैलेंस अच्छा नहीं मिलता। तो गाइस यहाँ पर हमें वाइट बैलेंस भी अच्छा मिला है और जो बैकग्राउंड में डिटेल है वो भी काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, जो कि अक्सर क्रॉप सेंसर कैमराज के अंदर जो है बैकग्राउंड डिटेल जो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, ऑब्जेक्ट के ऊपर जो है वो आपकी डिटेल बाकी रहती है। तो जो दूसरी फोटो है इसके अंदर हमने थोड़ा सा आईएसओ बढ़ा लिया है, ज़्यादा आईएसओ नहीं बढ़ाया, थोड़ा सा आईएसओ बढ़ाया है ताकि जो है थोड़े से देखें कि ग्रेन्स की यानी कि क्या सूरत हाल है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ग्रेन्स जो है इस पिक्चर के अंदर ना होने के बराबर है। आईएसओ हमने यहाँ पर तकरीबन 200 के करीब रखा है तो ग्रेन्स ना होने के बराबर है। फिर भी अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है क्रॉप सेंसर कैमरा जो है वो आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी दे रहा है लो लाइट में भी।
Guys flash light photoshoot test में हमने जो है 50 एम एम 1.8 और साथ में canon का ई एफ एम अमाउंट जो अडॉप्टर है वो यूज़ किया है और जो साइड से हमने लाइट यूज़ किया है वो गुडॉक्स की A D six hundred B M light use की है और साथ में एक्स प्रो ट्रिगर जो है वो यूज़ किया है। तो यहाँ पर अगर हम इस पिक्चर को जूम करते हैं तो पिक्चर के अंदर डिटेल आप देखें काफ़ी अच्छी है, शार्पनेस काफ़ी अच्छी है, पिक्चर जो है वो शेक नहीं हुई, हमने लाइव के ऊपर खींची है फिर भी शेक नहीं हुई, बिल्कुल जो है परफेक्ट शार्पनेस जो हमें देखने को मिली है। Night photography test के अंदर जो है हमने 85 mm 1.8 लेंस और साथ में साइड से गुडॉक्स की 8600 BM light जो है वो ओक्टा बॉक्स के साथ जो है वो यूज़ की है। तो गाइस यहाँ पर जो हमने इस कैमरे के टच फोकस को टेस्ट करने की ट्राई की है, यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आ रहा था, हमने जो है टच स्क्रीन से फोकस किया तो यहाँ पर खुद ब खुद जो बहुत अच्छे से फोकस हुआ, लेकिन पिक्चर जो है वो थोड़ी शेक मिली है। तो गाइस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आप नाइट के अंदर इस कैमरे से फोटोग्राफी कर रहे हैं तो आपको कोई ना कोई जो है वो जो है लाइट अपने फेस के ऊपर, जो ऑब्जेक्ट के फेस के ऊपर लानी पड़ेगी ताकि आपका फोकस जो है वो बेहतर हो। तो अगर यहाँ पर ये दूसरी फोटो के अंदर हमने यही टेस्ट करने की ट्राई किया तो पिक्चर जो है यहाँ पर हमें अच्छी मिली है, लेकिन जो पिछली पिक्चर है उसके अंदर हमें जो है शेक मिली है, थोड़ी सी ब्लर मिली है। तो गाइस यहाँ पर ये सारी फोटो जो मैंने आज की निकाली है उन सबका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से जाकर इनको डाउनलोड करें और खुद जो है वो क्वालिटी को चेक करें। यहाँ पर आप मेरी बातों पर ना रहें, खुद जो है वो डाउनलोड करें, एच डी पिक्चर है, इनको जूम करके क्वालिटी को चेक करें। गाइस यहाँ पर Indoor Studio photography के अंदर जो हमने canon का किट लेंस 1545 यूज़ किया है और बैक से जो हमने गुडॉक्स की T T six hundred flash light use किया है जिसके ऊपर रेड कलर का पेपर हमने यूज़ किया है। राइट साइड से जो हमने यूज़ किया है वो है गुडॉक्स का A D six hundred B M flash light जो कि ओक्टा बॉक्स के साथ हमने यूज़ की है। तो इसी वजह से हमारी जो है पिक्चर की राइट लेफ्ट साइड के ऊपर जो है वो रेड कलर का बहुत ही कमाल का इफेक्ट आ रहा है। इसके ऊपर हमने वन क्लिक फिल्टर अप्लाई किया है जो कि आपकी पिक्चर को वन क्लिक के अंदर ही बहुत ही प्रोफेशनल और जो है बहुत ही अच्छी कलर टोन देता है एक ही क्लिक के अंदर। तो गाइस दूसरी पिक्चर जो है हमने इसके अंदर फुल पिक्चर बनाई है, फुल पिक्चर के अंदर टेस्ट करने की ट्राई की है कि ये कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। तो गाइस फुल पिक्चर के अंदर भी बहुत ही ऑसम क्वालिटी जो निकल कर आई है, इंडोर के अंदर ये कैमरा बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाला है। तो गाइस अगर आप वन क्लिक फिल्टर बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर है, उसे लाजमी बाय कर लें, जो कि आपकी एक ही क्लिक में प्रोफेशनल कलर टोन बना देगा, जिसके अंदर आपको 200 प्लस जो है वो फिल्टर मिलते हैं जो कि मैंने खुद डिज़ाइन की हैं। तो आप जो है उसको यूज़ करके अपनी फोटोग्राफी को प्रोफेशनल बना सकते हैं।
गाइस चलिए तीसरे नंबर पर जो इस कैमरे के की फीचर की बात कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर ये 24 मेगापिक्सल का क्रॉप सेंसर मिररलेस कैमरा है। इसके अंदर जो है डीजिक 8 प्रोसेसर जो है वो यूज किया गया है। तो गाइस इसके अंदर जो है डुअल पिक्सल ऑटो फोकस हमें दिया गया है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर दिया गया है। इसके अलावा जो हमें स्क्रीन दी गई है वो वेरिएबल स्क्रीन है। यहाँ पर जो है इस तरीके से आपकी जो है वेरिएबल स्क्रीन है। इसके अलावा ये टच स्क्रीन भी है। तो गाइस इस कैमरे की जो कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड है वो 10 एफपीएस है। इसके अलावा इसकी बैटरी जो है वो 250 शॉट जो है वो तकरीबन एक बार फुल करने पे ले सकती है। हमें इस कैमरे में 143 ऑटो फोकस पॉइंट मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको बिल्ट इन फ्लैश भी दे दिया गया है।
तो गाइस चलिए चौथे नंबर पर हम बात कर लेते हैं इस कैमरे की प्राइस की न्यू एंड यूज़ में। तो गाइस न्यू में अगर आप ये कैमरा बाय करना चाहते हैं तो आपको इसका जो किट लेंस है उसके साथ आपको ये साढ़े छः सौ डॉलर में ऑनलाइन या ऑफलाइन अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप यूज़ में बाय करना चाहते हैं तो आपको पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ डॉलर में कंडीशन के हिसाब से आपको कहीं से भी मिल जाएगा। तो गाइस आज की वीडियो आपको कैसी लगी लाजमी कमेंट में बताइएगा और जो मैंने तस्वीरें निकाली हैं सारी वीडियो में उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां से जाकर अभी डाउनलोड करें। डाउनलोड करके एडिट करके इंस्टाग्राम पे जो हैशटैग Haji NewTon यूज़ करके पोस्ट करें, जिसकी मुझे फोटो अच्छी लगेगी उसको मैं अपना वन क्लिक फिल्टर बिल्कुल फ्री में दूंगा। तो गाइस आज की वीडियो यही तक, अगली वीडियो तक के लिए बाय।